Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. Friends, आज की वीडियो में आपको सीखने को मिलेगी फ्रेंड्स ये ये है एक्चुअली पैडेड ब्रा और फ्रंट ओपन। इसमें दोस्तों हुक है, ये देखिए इसमें तीन हुक लगा रखे हैं मैंने, इधर इसमें तीन आई लग जाएंगी। दोस्तों बहुत आसानी से ये ब्रा बन जाती है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं अब आज की वीडियो और सीख लेते हैं इस ब्रा को बनाने का तरीका। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरे पास ये जो फैब्रिक है कॉटन का फैब्रिक है और टोटल ये जो कपड़ा है मेरे पास ये है दोस्तों, मैं आपको नाप के दिखाता हूँ कितना कपड़ा है। ये टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरे पास ये है लगभग 70 सेंटीमीटर कपड़ा। लेकिन दोस्तों 70 सेंटीमीटर कपड़ा नहीं लगता, 50 सेंटीमीटर या 60 सेंटीमीटर में आराम से ब्रा बन जाती है। इसके लिए आपको कॉटन का फैब्रिक चाहिए। और ये देखिए जिस भी साइज़ की आप ब्रा बना रहे हो उस साइज़ के मार्केट से आसानी से पैड मिल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों 25 या 30 रुपये का ये पैड का एक जोड़ी आती है। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कटिंग आपको कैसे करनी है। ये देखिए कपड़े को रखा है आपने इस प्रकार से डबल, डबल करने के बाद इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोर फोल्ड करना है। देखिए अब फोर फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स जिस भी साइज़ की आप ब्रा बना रहे हो, जैसा कि फ्रेंड्स आज की जो वीडियो इसमें मैं जो ब्रा का जो साइज़ बनाऊंगा वो बनाऊंगा 32 यानी 32 इंच। तो आपको करना क्या है, आपको जो कटिंग करनी है इस प्रकार से करनी है कि 32 का आपको करना है एक चौथाई। तो 32 का एक चौथाई कितना होता है, वो होता है आठ, आठ चौक बत्तीस। तो आपको क्या करना है, इधर से आठ इंच नापना है। देखें ये आठ इंच, इसी प्रकार से आपको इधर से भी आठ इंच नापना है। यानी कि आपको जो बिल्कुल स्क्वायर पीस काटने हैं, चार टुकड़े काटने हैं जो कि आठ इंच चौड़े और आठ इंच ही लंबे हों। तो टोटल ये देखें दोस्तों, एक दो तीन चार, चार कपड़े काटूंगा, आठ इंच चौड़े आठ इंच बड़े। तो फ्रेंड्स इसी फार्मूले से अगर आप किसी बड़े साइज़ की काट रहे हो, मान लीजिए अगर आप 36 की काट रहे हो तो आपको 9 इंच चौड़ा कपड़ा काटना है, 9 इंच चौड़ा 9 इंच बड़ा। तो मतलब जिस भी साइज़ की काट रहे हो उसी साइज़ का आपको उसका एक चौथाई करना है। तो दोस्तों आठ चौक बत्तीस हिसाब से देखिए चार पीस हैं, एक दो तीन चार, चार टुकड़े काटने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको इस प्रकार से फोल्ड करना है। देखिए चारों कपड़ों को ऐसे फोल्ड कर दिया। फोल्ड करने के बाद ये देखिए आप देख सकते हो, अब आपको इसकी जो अगली कटिंग वो कैसे करनी है, ये देखिए इसको बिल्कुल बराबर रखें। बराबर रखने के बाद अब आपको यहाँ से एक निशान लगाना है, वो निशान लगाना है आपको तीन इंच का। ये देखिए सीधा इस प्रकार से तीन इंच का निशान लगाएं और यहाँ पे कर दें कटिंग। फ्रेंड्स ये कटिंग करने के बाद इसका जो लुक है आपको कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो इसका जो लुक आपको नज़र आएगा। अब फ्रेंड्स इसका इतना काम करने के बाद अब आपको काटने स्टेप्स, जो उसके अंदर स्टेप्स लगेंगे। स्टेप्स के लिए दोस्तों इस प्रकार से बिल्कुल बारीक आपको लगभग जैसे कि नाड़ा होता है उस प्रकार से नाड़े जैसे कटिंग करनी है। देखें लगभग 15-16 इंच लंबी आपको दो पट्टी काटनी है ताकि आप इनका एक बिल्कुल पतला स्टेप बना सको। इस प्रकार से फोल्ड करते हुए इसको स्टेप बना लें। तो दोस्तों स्टेप पहले बना लेते हैं और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे इसकी स्टिचिंग करनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से स्टेप मैंने बना लिए हैं। स्टेप को बनाने के बाद अब ये जो चार टुकड़ों की हमने कटिंग करी थी दोस्तों, ये देखिए इसमें दिख रहा होगा ये सीधा वाला हिस्सा है और ये उल्टा वाला हिस्सा है। उल्टे वाले हिस्से से आपको इस प्रकार से पकड़ना है, जहाँ से हमने ये कट लगाया था आप देख सकते हो इस कट को आपने इस प्रकार से पकड़ना है और बिल्कुल बराबर पकड़ते हुए आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है। देखिए और बिल्कुल ही बराबर रखना है और बराबर रखते हुए इस प्रकार से इस सिलाई को आपने यूँ घुमाना है। देखिए।
सेम इसी प्रकार से देखिए दूसरा वाला पार्ट आपको उठाना है, इसको भी आपने इस प्रकार से पकड़ना है और इधर से इसको घुमाना है। इसी तरह से दोस्तों चारों ही पार्ट में आपको सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स इस प्रकार से सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो चारों ही पार्ट में मैंने सिलाई लगाई है और इसका जो लुक है, आप कोई भी एक पार्ट उठा लें, इसका लुक कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आ रहा होगा। अब फ्रेंड्स इसी प्रकार से देखिए एक पार्ट को मैंने इस प्रकार से उठाया है, अब दूसरे को इसके ऊपर इस प्रकार से रखना है। देखिए इसको सीधा करा, लेकिन इसको रखना है इसके ऊपर इस प्रकार से, देखें ऐसे रखना है आपको। और अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अब आपको इसमें लगानी है एक सिलाई। ये देखिए ये जो पॉइंट है इसके ऊपर से यहाँ से बिल्कुल बराबर पकड़ें और नीचे से बिल्कुल बराबर पकड़ते हुए आपको इसमें इस प्रकार से सिलाई लगानी है। ये देखें अब फ्रेंड्स जब आप इस पॉइंट पर पहुंच जाते हो तो आप अब आपको ज़रूरत पड़ेगी इस स्टेप्स की। ये देखिए जो स्टेप्स है इस स्टेप को आपको इसके नीचे रखना है बिल्कुल बीच में सेंटर में। ये देखें और ऊपर वाले पार्ट को उठाएं और यहाँ पर आपको सिलाई लगाएं। इस सिलाई को आपने यहीं से घुमा लेना है। अब इसे करना है दोस्तों सीधा इस तरह से। ये देखिए स्टेप को बाहर निकालें और ये देखिए इस प्रकार से ये आप देख सकते हो इसका जो लुक है आपको कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से ये स्टेप इसके अंदर आ चुका है और जैसे मैंने इसमें सिलाई लगाई है सेम इसी प्रकार से दूसरे वाले पार्ट में भी आपको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो इसके जो फ्रंट वाले पार्ट हैं और आप इनको देख सकते हो किस तरह से इसका थोड़ा थोड़ा लुक आपको नज़र आ रहा होगा। लेकिन फ्रेंड्स हम बना रहे हैं पैडेड ब्रा और फ्रंट ओपन हुक। तो दोस्तों इसमें हुक लगाने के लिए क्या करना होगा आपको, ये देखिए जो इस वाला ये वाला पार्ट ना, इसका जो लेफ्ट वाला पार्ट है ये राइट है लेफ्ट है। लेफ्ट वाले पार्ट में आपको एक हुक लगाने के लिए जो स्पेस चाहिए, जो जगह चाहिए, वो हम लगाएंगे कम से कम यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये देखिए हम इसमें हुक लगाएंगे ढाई इंच तक। ये देखिए ठीक है, ये ढाई इंच पर निशान लगाना है। अब आपको क्या करना है, एक पट्टी लेनी है। देखिए ये पट्टी है और इस पट्टी को फ्रेंड्स इस प्रकार से डबल करना है, डबल है पट्टी। और अब आपको इसमें लगानी है सिलाई। सिलाई कैसे लगानी है दोस्तों, उसके लिए देखिए आपको टोटल पट्टी लेनी है कितनी, वो लेनी है तीन इंच की। ये देखिए तीन इंच की पट्टी है और इसमें जो आपको सिलाई लगानी, सिलाई लगाने का जो तरीका वो ये है। देखें इस पट्टी को इस प्रकार सीधी करेंगे, कैंची से इसके कॉर्नर्स निकाल लेंगे, ठीक है। अब ये जो खुला वाला हिस्सा है दोस्तों इसको भी हमने बंद करना है। कैसे, इसको इस प्रकार से पकड़े और ये देखें इसको यूँ डबल करके आप इसको बंद कर दें और यहाँ पर लगा दें एक सिलाई। अब दोस्तों ये जो पट्टी मैंने बनाई है इस पट्टी को आपने कहाँ लगाना है, आपको लगाना है इसे इस तरफ। ये देखें इस तरह से, ये देखिए बस आपको करना कुछ नहीं है, कपड़ा नीचे से डबल हो चुका है और ये जो निशान है इस निशान तक आपको एक पट्टी लगानी है सीधी। ये देखें।
तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो एक तरफ मैंने ये हुक वाली पट्टी लगा दी है और इस तरफ हमारे आराम से इसमें आई लग जाएंगे ताकि इसको बंद करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अब दोस्तों इतना काम करने के बाद अब अब हमें ज़रूरत पड़ेगी किसकी, अब ज़रूरत पड़ेगी पैड्स की। तो देखिए दोस्तों ये पैड है, पैड को इसके अंदर आपने इस प्रकार से डालना है। बहुत आसानी से पैड इसके अंदर चले जाते हैं क्योंकि दोस्तों फिक्स साइज़ के ही ये पैड हैं बत्तीस इंच के, और जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल सेंटर में इसको आपने रखना है, अच्छी तरह सेट करना है जहाँ पे इसकी पोजीशन आ जाए। ये देखिए बहुत आसानी से इसके अंदर ये फिक्स हो जाता है। फिक्स करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। फिर भी दोस्तों अगर आपको लगे अपनी जगह हिले नहीं बिल्कुल, इसको डालने के बाद अंदर ये देखिए ऊपर वाले एक पार्ट उठाएं, ये देखिए इसको उठा लिया, और अंदर वाला जो पार्ट है ये पैड वाला यहाँ पर आपको इस प्रकार से रखना है। आप यहाँ पर एक टाँका लगा सकते हो, सिलाई लगा सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट इसमें भी सिलाई लगा सकते हो। ये देखिए इसको बिल्कुल बराबर रखें, पैड को सेट करने के बाद ऐसे के ऐसे इसमें सिलाई लगा दें। हल्का सा बस आपको टाँका फिक्स करना है ताकि पैड अपनी जगह से हिले नहीं। ये देखें कैसे, दोनों ही ऑप्शन मैंने आपको बता दिए हैं, चाहे एक में टाँका लगाए चाहे दोनों में आप इसमें फिक्स टाँका लगा सकते हो। ये देखें इस तरह से सिलाई लगानी है और ये जो पैड है अपनी जगह फिक्स हो जाएगा, बिल्कुल भी अपनी जगह से हिलेगा नहीं। ये देखें दोस्तों, ये देखिए पैड लग चुका है, बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। इसी प्रकार से दूसरे वाले में भी पैड को आपको फिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों में ही कप साइड इस प्रकार से मैंने फिक्स कर लिए हैं और यहाँ पर एक फिक्स टाँका लगा लिया है। अब ये जो ओपन स्पेस आपको दिख रहा है इसको कवर करना है। यहाँ पर बिल्कुल इन दोनों पार्ट्स को आपस में मिलाते हुए सीधी एक सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सिलाई लगाने के बाद इन दोनों पार्ट्स को मैंने कवर कर लिया है। अब इस पर भी दोस्तों हमें एक पट्टी लगानी है ताकि ये नीचे से जो आपको दिख रहा है इसको हम कवर कर सकें फालतू कपड़े को। इसके लिए दोस्तों हमें दो पट्टियाँ काटनी होंगी। पहले मैं पट्टियाँ काट लेता हूँ, फिर आपको लगानी बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए लगभग दो इंच चौड़ी पट्टी काटनी है। इस पट्टी को आपने यहाँ से स्टार्ट करनी है सिलाई को। इधर से थोड़ी पट्टी को बढ़ा के रखना है आपको ताकि बाद में उसे हम फोल्ड कर सकें। आधा इंच का मार्जिन लेना है, ज़्यादा नहीं लेना। इसी तरह से इधर भी आपको पट्टी लगानी है। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद अब ये जो पट्टी है, अब इस पट्टी को कैसे फोल्ड करना है, ये जो फालतू कपड़ा है ये वाला पट्टी का, इसको अंदर की तरफ फोल्ड करें और ऐसे कैसे इस पट्टी को आपने फोल्ड कर देना है। ये देखिए, और यहाँ पर आपको लगानी है सिलाई। इधर से भी जो पट्टी है इसको अगर फालतू है इसको थोड़ा कट करें और इस कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इधर से भी इसको हम गुम कर लेंगे ताकि किसी भी प्रकार का कोई एक्स्ट्रा आपको धागा या फिर इसके अंदर फिनिशिंग में कमी ना रह जाए। इस प्रकार से सिलाई को लगाना होता है।
सेम इसी प्रकार से इधर से भी आपको सिलाई को लगाना है, इधर से पट्टी फोल्ड करनी है, इधर से इस पट्टी को फोल्ड करते हुए इसी प्रकार सिलाई को आपको लगा लेना है। फ्रेंड्स ये देखिए नीचे से हमने बिल्कुल इसकी फिनिशिंग कर दी है। अब आपको क्या करना है, अब इन दोनों पार्ट्स को इस प्रकार से पकड़ना है। ये देखिए इस पट्टी को नीचे दबाते हुए इसके ऊपर इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर रखना है एकदम। और यहाँ पर आपको लगानी है दोस्तों कच्ची सिलाई। ये कच्ची सिलाई हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि अब इसका जो पीछे का काम है दोस्तों कच्ची सिलाई के बिना ये नहीं हो पाएगा। कच्ची सिलाई को बाद में हम उधेड़ देंगे। ये देखिए इस प्रकार से मोटी सिलाई आपको लगानी है इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स ये देखिए कच्ची सिलाई मैंने लगा ली है। अब मैं आपको बताता हूँ ये कच्ची सिलाई मैंने क्यों लगाई है। दोस्तों इस प्रकार से देखिए इसको आगे से हमने नापना है, टोटली कितना आ रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक। फ्रेंड्स ये है टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक पंद्रह इंच। और मैं आपको बताता हूँ इस ये जो ब्रा है, ब्रा की जो कमर है दोस्तों, साइज़ तो मैंने आपको बता दिया थर्टी टू है, लेकिन हमें कमर का भी मेजरमेंट लेना होता है। इसकी जो कमर का साइज़ दोस्तों वो है ट्वेंटी सेवन यानी सत्ताईस इंच। लेकिन अगर आपने कमर का नाप नहीं भी लिया तो उसके लिए भी एक फार्मूला ये होता है कि जो भी आपका ब्रश साइज़ हो उससे पाँच इंच कम आप कमर रख सकते हो, बिल्कुल फिक्स ही वो आएगी। तो दोस्तों ये देखिए अब मैं आपको बताता हूँ कमर इसकी जो सत्ताईस है तो आपको किस प्रकार से लास्टिक पीछे लगानी है, कितनी इलास्टिक आपको काटनी है। यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल ये पंद्रह इंच है। अब आपको करना क्या, अब आपको लेनी है इलास्टिक। तो जो पंद्रह इंच आगे का हिस्सा है, पंद्रह इंच आप इस प्रकार से निकाल दें, क्योंकि आगे का पंद्रह इंच पंद्रह इंच ऑलरेडी तैयार है। अब इसकी जो कमर दोस्तों वो है सत्ताईस। तो देखिए सत्ताईस इंच कहाँ पर आ रहा है, सत्ताईस इंच आ रहा है दोस्तों इस जगह पर। लेकिन अगर हमने फिक्स सत्ताईस इंच की ही ये इलास्टिक रख दी और आगे का भी मिला के टोटल सत्ताईस रख दिया तो इसके पीछे जो लास्टिक लगाने का कोई सेंस नहीं बचेगा, क्योंकि दोस्तों लास्टिक लगाने का मतलब ये होता है कि कपड़ा स्ट्रेचेबल हो सके, आगे पीछे हो सके। तो आपको करना क्या है, दो इंच इसमें कम कर देना है, यानी कि पच्चीस इंच पे आपको निशान लगाना है और इस तरह से आपको कटिंग करनी है। देखें अब जो ये लास्टिक बचेगी दोस्तों, इस लास्टिक को हमने पीछे यूज़ करना है। किस प्रकार से लास्टिक को लगाना है उसके लिए दोस्तों ये देखिए आपको एक कपड़ा लेना है। ये देखिए ये जो कपड़ा है आपको इतना चौड़ा लेना है। ये देखिए डबल करने के बाद ये जो लास्टिक मैंने रखी है, आपके पास थोड़ा सा कपड़ा बच सके सिलाई लगाने के लिए, आपको इस प्रकार से लास्टिक को रखना है, हल्का निशान लगाएं और सीधी सिलाई लगा दें। लेकिन कपड़ा कितना बड़ा लेना है उसके लिए, क्योंकि दोस्तों लास्टिक जब हम लगाते हैं तो अंदर इस कपड़ा इतना बड़ा होना चाहिए ताकि लास्टिक को खिंचाव भी मिल सके। तो आप कम से कम पाँच या सात इंच बड़ा कपड़ा ले सकते हो। ये देखिए ये जो लास्टिक है ये यहाँ तक है और जो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है ये देखिए लगभग छः इंच कपड़ा मैंने एक्स्ट्रा लिया है। इस प्रकार से आपको करना क्या है, सीधी एक सिलाई लगानी इस कपड़े पर। वो सिलाई लगाने के बाद इस कपड़े को हम सीधा करेंगे। तो दोस्तों सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई लगाने के बाद इसको कपड़े को मैंने सीधा कर लिया है। अब आपको करना क्या है, अब इस इलास्टिक को आपने इसके अंदर पिरोना है। आपको लेनी है एक सेफ्टी पिन, ये देखिए इस तरह से। और इस इलास्टिक को दोस्तों इस तरह से सेफ्टी पिन की मदद से आपको एक छोर से डालना है और दूसरे छोर से इसको निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से इलास्टिक को मैंने पिरो लिया है और एक सिलाई मैंने इधर लगाई है और एक सिलाई इधर लगाई है और इलास्टिक आराम से आपकी स्ट्रेच भी हो रही है। अब फ्रेंड्स इतना काम करने के बाद अब ये जो मैंने कच्ची सिलाई लगाई थी, इस कच्ची सिलाई को आप चाहें तो उधेड़ सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से उधेड़ के इसको मैं अलग कर देता हूँ।
अलग करने के बाद दोस्तों अब इसके अंदर जो मेन काम है ये आपको जो स्टेप रखना है ये वाला, इस स्टेप का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। ये देखें इसकी जो लंबाई रखनी है आपको तैयार रखनी है पंद्रह इंच। अब दोस्तों करना क्या है, ये जो स्टेप्स हैं इस स्टेप को आपने इस प्रकार से पकड़ना है। ये देखिए जैसे इसको मैंने पकड़ रखा है और पकड़ने के बाद इसको आगे से थोड़ा सा फोल्ड करते हुए यहाँ पर आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है। इतनी सिलाई लगानी है ताकि ये जो पीछे वाली लास्टिक वाला पार्ट है इसके अंदर आराम से आराम से इसको हम डाल सकें। देखें तो उसको इतना पकड़ें और ऐसे के ऐसे यहाँ पर पक्की सिलाई लगा ले। दोनों ही पार्ट में आपको सिलाई लगा के मैं दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई लगाने के बाद इसके अंदर मैंने ये जो पीछे में सिलाई लगाई थी आराम से इलास्टिक उस प्रकार से मैंने डाल दिया है और ये इतने आराम से रहेंगे, इसको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी सुविधा के अनुसार इधर उधर इसको सरका भी सकते हो। अब दोस्तों रही बात पीछे वाले ये पार्ट को उसको अटैच कैसे करना है, जो कि बहुत ही आसान है। ये देखिए आपको एक पार्ट को उठाना है ऐसे इधर वाले को और इसे इसके नीचे रखना है, यहाँ पर एक सिलाई लगानी है। इसी प्रकार से एक दूसरे वाले पार्ट को उठाना है और इसको उठाकर आपको उसके नीचे रखते हुए ऐसे सिलाई लगानी है। बिल्कुल आसान तरीके से दोस्तों सिलाई लग जाती है और ये सिलाई लगा के भी आपको मैं दिखा देता हूँ, फिर आपका इसको एक फाइनल लुक मैं आपको दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से जो ब्रा है कंप्लीट है। अब इसमें सिर्फ और सिर्फ रह गए हैं आगे यहाँ पर हुक और आई, इस तरफ लग जाएंगे आपके हुक और इस तरफ लग जाएंगे आई। आराम से दोस्तों इस प्रकार से कंफर्टेबल ब्रा है और पीछे इसमें हमने जो इस प्रकार से इलास्टिक का यूज़ करा है। तो, तो फ्रेंड्स अगर इस प्रकार से अगर आप भी ब्रा बनाते हो तो बहुत बढ़िया ब्रा की फिटिंग भी आएगी और आप घर बैठकर ही किसी भी कॉटन के कपड़े से ब्रा बना सकते हो। और दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.